तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 1988 में आई एक erotic supernatural horror thriller movie को, जिसका नाम है Veerana. ये 1980s की एक सुपरहिट और आइकॉनिक Horror मूवी है, जिसको डायरेक्ट किया है Ramsay Brothers ने। इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है 6.7 स्टार्स आउट ऑफ 10, जो कि काफी अच्छी है। और ये एक नई सीरीज है जहां पर मैं इस टाइप की ओल्ड बॉलीवुड मूवीज को कवर करूंगा जो कि वर्थ it होंगी। और अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, मैं आपको इस मूवी का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत में हमको एक पुरानी हवेली के अंदर शैतान की मूर्ति, एक बाबा, उसके चेले चपाटे और एक लड़की नकीता को दिखाया जाता है, जो कि इंसानी रूप में असल में खून पीने वाली एक डायन होती है, जो कि कई वर्षों से एक अच्छे जिस्म की तलाश में होती है। तभी हम ये देखते हैं कि वहां पर एक जवान लड़का होता है जो कि बंधा हुआ होता है, और जब वो लड़की यानी कि नकीता अपने गले के ऊपर से एक बैट वाले लॉकेट को यानी कि चमगादड़ वाले लॉकेट को उतारती है तो नकीता एक खूबसूरत लड़की से एक डरावनी डायन में बदल जाती है। यानी कि ये जो चमगादड़ वाला लॉकेट है वो उसको इंसानी रूप में रहने में मदद करता है। अब इस लॉकेट की कुछ और शक्तियां भी हैं जिनके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। अब ये डरावनी डायन नकीता उस लड़के के जिस्म से सारा खून चूस लेती है और उसको मार देती है और उसकी लाश को बाहर फेंक दिया जाता है। ये लाश अब गांव वालों को मिलती है कि तभी एक आदमी यहाँ पर ठाकुर साहब को बताता है कि ये Veerana की चुड़ैल का काम है, जो कि अपने हुस्न से जवान लड़कों को अपने साथ ले जाकर उनका खून चूस लेती है। उसका ये भी कहना था कि उसने एक खूबसूरत लड़की को जंगल में जाते हुए देखा था और वो लड़की अचानक से ही चमगादड़ में बदल गई थी और उसने उस पर हमला कर दिया। अब यहाँ पर ठाकुर का छोटा भाई समीर दिखाया जाता है, जो कि ये बोलता है कि उसे इन सब बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है और अगर ऐसा कुछ है भी तो वो उसको खत्म कर देगा। तभी इस बात को सुनकर समीर की बीवी जिसका नाम प्रीति होता है वो बहुत ही ज्यादा नाराज हो जाती है और तभी ठाकुर साहब ये कहते हैं कि उन्हें भी इन बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं है। फिर भी यहाँ पर सेफ साइड के लिए ठाकुर साहब समीर को एक ओम गिफ्ट कर देते हैं ताकि किसी भी मुसीबत में वो उसकी हेल्प कर सके। And just to be clear, यहाँ पर ठाकुर साहब और समीर भाई हैं। खैर तभी एक रात समीर शमशान के रास्ते से जा रहा होता है जहां पर उस चुड़ैल का अड्डा होता है। अब वो चुड़ैल अपने हुस्न का जाल बिछाकर समीर को अपने साथ ले जाती है अपनी हवेली पर, जो कि रिवर के पीछे होती है। लेकिन समीर यहाँ पर उसके हुस्न के जाल में फंसा नहीं था, बल्कि वो उसके साथ में प्ले अलोंग कर रहा था ताकि वो उसकी सच्चाई को जान सके और गांव वालों की बात में कितना दम है ये भी पता लगा पाए। खैर वो लड़की और समीर साथ में होते हैं तो समीर उस लड़की के गले से लॉकेट को उतार देता है, यानी कि उस बैट वाले लॉकेट को। और लॉकेट के उतरते ही वो लड़की नकीता फिर से डरावनी डायन में बदल जाती है और समीर पर हमला करने की कोशिश करती है। लेकिन तभी समीर ओम को निकालता है जो कि उसके बड़े भाई ने उसको दिया था, और इससे वो चुड़ैल उससे दूर होने लगती है और समीर उस चुड़ैल को पकड़कर गांव वालों के सामने ले आता है और वो गांव वालों को यहाँ पर ऑर्डर देता है कि वो उस चुड़ैल को फांसी लगा दे, और वो ठीक ऐसा ही करते हैं जिससे कि उसका शरीर वहीं पर मारा जाता है। यानी कि ये चुड़ैल अभी तक पूरी तरह से मरी नहीं थी। खैर उसके बाद में हम उसी बाबा को देखते हैं, यानी कि तांत्रिक बाबा को, और वो तांत्रिक बाबा उस चुड़ैल की बॉडी को वापस अपने ठिकाने पर ले आते हैं और वो ठाकुर से बदला लेने के लिए उसकी बेटी के शरीर के अंदर ही नकीता की आत्मा को डालना चाहता था। अब इसके बाद में हमको ठाकुर और उसकी बेटी जैस्मिन दिखाई जाती है, जिसकी वेकेशन खत्म हो चुकी थी और उसको अपने हॉस्टल वापस लौटना था। समीर उसको अपने कार में बैठाकर उसको छोड़ने के लिए जाने लगता है। तभी जो कार होती है वो वीराना हवेली के सामने बंद हो जाती है और समीर पानी लेने के लिए जाता है कि तभी वहां पर वो तांत्रिक बाबा आ जाता है और जैस्मिन के बाल काट कर उसको एक गुड़िया में रख देता है। उसके बाद में ये तांत्रिक बाबा इस गुड़िया को नकीता की लाश के पास में रख देता है कि तभी जैस्मिन उसके बस में हो जाती है और वीराना हवेली में चली जाती है। तभी नकीता एकदम से उठकर जैस्मिन को पकड़ लेती है और अपने आत्मा उसमें डाल देती है, यानी कि जिस कब्र में वो थी यहाँ पर जैस्मिन उसके अंदर चली जाती है। अब उसके बाद में जब समीर कार के पास में आता है तो उसको वहां पर जैस्मिन नहीं मिलती। वो समझ जाता है कि वो वीराना हवेली में ही गई होगी। अब जब समीर वहां पर उसको ढूंढने जाता है तो तांत्रिक बाबा के आदमी उसको पकड़ लेते हैं और उसके बाद में तांत्रिक बाबा एक फकीर के भेष में ठाकुर के पास में जाता है और जैस्मिन को वापस लौटा देता है। अब जब ठाकुर साहब अपने भाई के बारे में पूछते हैं तो वो ये कह देता है कि वीराना हवेली के उस पार नदी में तूफान की वजह से वो बह गए और उनको वो बचा नहीं पाए, लेकिन जैस्मिन को उन्होंने बचा लिया था। उसके बाद में ठाकुर साहब को यहाँ पर काफी शौक लगता है और वो तांत्रिक बाबा को अपने घर में ही रख लेते हैं ताकि वो जैस्मिन की देखभाल कर सकें। लेकिन यहाँ पर ठाकुर साहब एक अजीब बात नोटिस करते हैं कि जैस्मिन जब से वीराना से लौटी थी वो काफी ज्यादा अजीब हो गई थी और उसकी हरकतें काफी वियर्ड थी। और प्रीति यहाँ पर इस सच को भी जान लेती है जो ठाकुर को बताना भी चाहती है, लेकिन ठाकुर ये सब नहीं मानता और फिर जैस्मिन अपने असली रूप में आ जाती है और प्रीति को मार देती है। अब ठाकुर को यहाँ पर यह लगता है कि चुड़ैल के भ्रम से प्रीति ने आत्महत्या कर ली है और उसके बाद में ठाकुर यहाँ पर सहीला को उसके नानी के पास में भेज देता है, यानी कि समीर और प्रीति की बेटी को। और सहीला वहीं पर रहने लगती है और फिर बारह साल बीत जाते हैं और ठाकुर साहब अब यहाँ पर बूढ़े हो गए थे। अब तभी यहाँ पर सहीला को ठाकुर साहब की चिट्ठी आती है कि उसको वापस गांव आना होगा, जिसके बाद में सहीला की नानी सहीला के साथ में हिचकॉक को भी भेज देती है और एक तरफ ठाकुर के नौकर जिसका नाम रघु होता है, जिसकी नीयत यहाँ पर जैस्मिन के लिए ठीक नहीं थी। अब जब जैस्मिन नहा रही होती है तो काफी फेमस गाना यहाँ पर आता है और रघु ये सारी चीजें बाहर से देख रहा होता है, जिस पर जैस्मिन उसको डांट कर वहां से भगा देती है। अब इसके बाद में हमको तांत्रिक बाबा को दिखाया जाता है जो कि अपने आदमी से ये कहता है कि सहीला इस हवेली तक नहीं पहुंचनी चाहिए। और तभी सहीला और हिचकॉक रास्ते में आ रहे होते हैं तो उन पर एक तांत्रिक का भेजा हुआ आदमी हमला कर देता है जो कि काफी विशाल और डरावना होता है। तभी वहां पर एक हेमंत नाम का लड़का जा रहा होता है जो उन दोनों को बचा लेता है। हेमंत यहाँ पर सहीला से बताता है कि उसको काम की जरूरत है और तभी सहीला ये कहती है कि उसके ताऊजी का एक लकड़ियों का बहुत बड़ा कारोबार है और वो उसकी मदद कर सकते हैं। उसके बाद में हमको जैस्मिन को दिखाया जाता है जो कि आउट ऑफ कंट्रोल होकर कमरे में ही तोड़फोड़ करने लगती है और हम उस चुड़ैल नकीता को भी देख पाते हैं। बेसिकली यहाँ पर नकीता जैस्मिन के शरीर को पूरी तरह से लेने के लिए तड़प रही थी। खैर तभी यहाँ पर ठाकुर साहब डॉक्टर को बुलाते हैं जो कि उनके फैमिली डॉक्टर थे, जिनको जैस्मिन यहाँ पर डॉक्टर अंकल कहा करती थी।
जब जैस्मिन को होश आता है तो उसे कुछ भी याद नहीं रहता। अब डॉक्टर यहाँ पर यह बताते हैं कि जैस्मिन को असल में एक दिमागी बीमारी है। उसके बाद में डॉक्टर जैस्मिन को अपने क्लिनिक ले जाने के लिए बोलते हैं। फिर हमको रघु पेट्रोल पंप पर नजर आता है और वहां पर जैस्मिन भी अपनी कार में पेट्रोल डलवाने आती है। अब यहाँ पर पेट्रोल पंप वाला जो मैकेनिक होता है वो जैस्मिन को देखकर काफी खुश होता है और उसे फ्लर्ट करने लगता है और इस चीज को जैस्मिन भी काफी एंजॉय करती है और उसको नदी के पार मिलने के लिए कहती है। जिसके बाद में जैस्मिन और वो मैकेनिक उस हवेली पर जाते हैं, दोनों एक साथ शराब पीते हैं, एंजॉय करते हैं और रोमांस करते हैं। अब यहाँ पर उस मैकेनिक ने ढेर सारी शराब पी ली थी और वो सो जाता है। तो जैस्मिन यहाँ पर अपने असली रूप में आकर उसका भी खून पी लेती है और उसको जान से मार देती है। यहाँ पर इस मैकेनिक ने इस हद तक शराब पी ली थी कि वो बिल्कुल भी उठ नहीं पाता और ये सारा किया धरा उस नकीता का होता है जो कि जैस्मिन के अंदर थी। उसने मैकेनिक को ढेर सारी शराब पिलाई थी ताकि वो उठ ही ना पाए। अब हमको सहीला दिखाई जाती है जो कि ठाकुर साहब को बताती है कि हेमंत ने हमारी जान बचाई और ये सुनकर ठाकुर यहाँ पर हेमंत को काम पर रख लेता है। अब उसके बाद में गांव के अंदर उस मैकेनिक की लाश मिलती है और ये देखकर रघु सब कुछ समझ जाता है और ये सारी बातें जाकर वो ठाकुर साहब को बता देता है। अब दूसरे दिन जैस्मिन फिर से किसी आदमी को अपने हुस्न में फंसाकर उसका शिकार करती है और उसको मार डालती है और उसका खून पी जाती है। अगले दिन अब रघु ठाकुर साहब के पास दौड़कर जाता है और बताता है कि आज जो लाश मिली है उसके पास में से जैस्मिन का रुमाल भी मिला है। अभी तक यहाँ पर ठाकुर साहब इन बातों पर यकीन करना नहीं चाहते थे, लेकिन रुमाल मिलने की बात सुनकर वो इस बात पर थोड़ा थोड़ा यकीन करने लगते हैं और इस बात पर वो जैस्मिन को कन्फ्रंट करते हैं। वो ये सब बात पूछते हैं कि आखिरकार वो यहाँ पर Veerana हवेली में क्यों जाती है। तो जैस्मिन यहाँ पर यह बताती है कि वो वहां पर गई जरूर थी और वहां पर किसी से मिली और कब लौटी उसको कुछ भी मालूम नहीं है। अब यहाँ पर हमको रघु की और एक काली बिल्ली की दुश्मनी दिखाई जाती है जो कि बाबा की बिल्ली होती है। रघु यहाँ पर यह देखता है कि उस काली बिल्ली ने सारा दूध पी लिया है और अगले दिन वो बिल्ली रघु के चेहरे को नोच लेती है और तब रघु को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उस बिल्ली को मारने का सोचता है और अगले ही पल में हमें जैस्मिन और सहीला दिखाई जाती है जो कि एक साथ सो रहे होते हैं कि तभी Veerana में तांत्रिक बाबा जादू से जैस्मिन को जगाता है, यानी कि नकीता को, और तभी सहीला भी जाग जाती है और वो जैस्मिन के डरावने चेहरे को देखकर डर जाती है। यहाँ पर हेमंत भी एक कुर्सी को अपने आप ही हिलता हुआ देखकर यह समझ जाता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। उसके बाद में जब जैस्मिन शांत होती है तो वहां पर डॉक्टर अंकल आते हैं। जैस्मिन को वो हिप्नोटाइज करते हैं और उसके बचपन की यादों को याद करवाने लगते हैं। तब जैस्मिन असल में बताती है कि वहां पर हुआ क्या था और कैसे उसकी बॉडी के अंदर नकीता की आत्मा चली गई थी। जिसके बाद में जैस्मिन यहाँ पर यानी कि नकीता चिल्लाकर बात करती है और उसको डॉक्टर यहाँ पर रिकॉर्ड कर लेता है और ठाकुर साहब को सुनवाता है। और ये चीज यहाँ पर थोड़ी थोड़ी एग्जॉर्सिस्ट वाले सीन से मिलती जुलती है। लेकिन अगर 1980 की बात करें तो यहाँ पर उस वक्त ये मूवी बहुत ही बढ़िया और तहलका मचा देने वाली थी। खैर, उसके बाद में ठाकुर साहब डॉक्टर को समीर के साथ हुए हादसे के बारे में बता देते हैं। खैर, जैस्मिन के ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर वहीं रुकने का फैसला करते हैं और दूसरी तरफ यहाँ पर रघु उस काली बिल्ली को मार देता है और दफना देता है। अब अगले ही दिन रघु फिर से उस बिल्ली की आवाज सुनता है और वो बेचैन हो जाता है। वो सोचता है कि बिल्ली को दफनाने के बाद भी वो जिंदा कैसे हो सकती है और जब वो वापस जाता है जहां पर उसने बिल्ली को दफनाया था तो वहां पर बिल्ली थी ही नहीं। अब इधर रात में डॉक्टर जैस्मीन के कमरे से धुआं निकलते हुए देखते हैं और तभी डॉक्टर उसके कमरे में जाते हैं। वहां पर उनको जैस्मीन का चुड़ैल वाला रूप यानी कि नकीता दिखाई देती है। डॉक्टर बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं और वहां से भागने लगते हैं। उसके बाद में ये सारी बातें डॉक्टर ठाकुर साहब को बताते हैं कि ये जैस्मिन नहीं बल्कि एक चुड़ैल है और अगर उसको रोका नहीं गया तो इस पूरे गांव को शमशान में वो बदल देगी। उसके बाद में डॉक्टर अपनी कार में जा रहे होते हैं कि तभी उनका एक्सीडेंट हो जाता है और जैस्मिन उनको मार डालती है, यानी कि उसके अंदर की जो चुड़ैल नकीता होती है। बेसिकली इस वक्त तक जैस्मिन के शरीर पर उसका कंट्रोल नहीं था बल्कि नकीता का था। खैर, उसके बाद में रघु ठाकुर को डॉक्टर की मौत के बारे में बताता है और ठाकुर से वो ये बोलता है कि अब मैं इस हवेली में एक पल भी नहीं आऊंगा, मैं वहीं कारखाने में ही सोया करूंगा। ठाकुर वहां से चला जाता है और इधर हेमंत फैक्ट्री से तांत्रिक बाबा को बाहर निकलते हुए देखता है और वहीं दूसरी तरफ रघु को जैस्मिन यहाँ पर लकड़ी काटने की मशीन से काट कर मार डालती है। जब सुबह ठाकुर वहां पर पहुंचते हैं तो हेमंत ये बोलता है कि ये सब तांत्रिक बाबा का ही काम है। फिर यहाँ पर हेमंत सहीला Veerana हवेली में जाते हैं जहां पर तांत्रिक बाबा के आदमी इन दोनों को पकड़ लेते हैं और तांत्रिक बाबा ये बताता है कि ये सब मैंने नकीता का बदला लेने के लिए किया और समीर मरा नहीं है बल्कि अभी भी इसी हवेली में कहीं पर कैद है। जब सहीला अपने पिता से मिलती है तो बहुत ही खुश होती है और रोती है। वो तांत्रिक उसको ये कहता है कि आज पूर्णिमा की रात है और आज के ही दिन उसने नकीता को मारा था। आज वो जैस्मीन की बलि चढ़ाकर नकीता को जिंदा कर देगा, यानी कि यहाँ पर नकीता का असली शरीर जिंदा हो जाएगा और नकीता यहाँ पर हमेशा हमेशा के लिए अमर हो जाएगी। अब इधर सहीला और हेमंत एक कमरे में कैद होते हैं कि तभी वहां पर हिचकॉक आ जाता है और उन दोनों को वहां से छुड़ा लेता है। चलो यहाँ पर ये किसी काम तो आया। खैर, इसके बाद में हेमंत और सहीला समीर को छुड़ाने जाते हैं और जब ठाकुर समीर को देखता है तो उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं होता। तब समीर ये कहता है कि जब तक नकीता की बॉडी के पास से उस गुड़िया को नहीं जलाया जाएगा तब तक जैस्मिन को ठीक नहीं किया जा सकता। और अभी भी यहाँ पर जैस्मिन उस तांत्रिक की कैद में ही है। अब यहाँ पर तांत्रिक बाबा शैतान की पूजा करने लगता है और जैस्मिन पहले से ही उसके वश में होती है। उसके बाद में तांत्रिक बाबा जैस्मिन को जलती हुई आग में जाने के लिए बोलता है और अगर जैस्मिन ने ऐसा कर दिया तो नकीता फिर से जिंदा हो जाएगी। अब जैस्मिन इस आदेश को सुनकर उस आग की तरफ बढ़ने लगती है कि तभी वहां पर हेमंत आ जाता है और तांत्रिक बाबा के सभी आदमियों को मारने लगता है। अब इन सभी चीजों के बीच में ठाकुर साहब नकीता की बॉडी के पास से उस गुड़िया को निकाल लेते हैं कि तभी तांत्रिक ये कहता है कि अगर उसने ऐसा किया तो वो भी नहीं बचेगा, यानी कि उस गुड़िया पर जादू किया गया था कि जो कोई भी उसको छुएगा या फिर निकालने की कोशिश करेगा उसकी मौत हो जाएगी। लेकिन अपनी बेटी जैस्मीन के लिए यहाँ पर ठाकुर साहब ये कुर्बानी दे देते हैं। ठाकुर साहब उस गुड़िया को निकाल देते हैं और जैस्मीन तो बच जाती है, लेकिन ठाकुर साहब वहीं पर मारे जाते हैं।
उसके बाद में हेमंत यहाँ पर ओम से तांत्रिक को मार डालता है कि तभी नकीता अपने कब्र से उठ खड़ी होती है, यानी कि जो उसकी आधी अधूरी जान बची हुई थी वो उसकी बॉडी में वापस आ गई थी। इसके बाद में नकीता एक एक करके सहीला, जैस्मिन और सभी की तरफ बढ़ने लगती है कि तभी वहां पर हेमंत आता है और नकीता को ओम की शक्ति से एक बॉक्स के अंदर कैद कर देता है। उसके बाद में वो उस बॉक्स को उठाकर गांव के शिव मंदिर में ले जाते हैं और जैसे ही वो उसको खोलते हैं तो नकीता जलकर राख हो जाती है, क्योंकि ऊपर वाले की शक्ति के आगे कोई भी शैतानी शक्ति नहीं चलती है। और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी 1980s की super hit supernatural horror movie. उम्मीद करता हूं कि आपको ये मूवी और इसका कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। पर्सनली उस टाइम के हिसाब से और बॉलीवुड के हिसाब से ये काफी अच्छी मूवी बनाई गई थी। अब ऑब्वियसली आज की डेट में आप इसको देखेंगे तो आपको ये काफी अजीब लगेगी, लेकिन अगर आप 90s के बच्चे हैं और आपने इस मूवी को बचपन में देखा होगा तो I am sure कि आपको ये बहुत डरावनी लगी होगी। और मुझे ये मूवी देखकर काफी नॉस्टैल्जिया वाली फीलिंग आई थी। अब यहाँ पर इस मूवी को लोगों ने दो ही चीजों के लिए देखा होगा, या तो जैस्मीन के लिए या फिर यहाँ पर इसके Horror कॉन्सेप्ट के लिए। बचपन में ये मूवी देखकर पहली बार तो ऐसी हालत हो गई थी कि बाथरूम जाने में काफी प्रॉब्लम होती थी, मतलब बिना लाइट्स ऑन करे तो जाया नहीं जाता था। और अगर आपके साथ में भी ऐसा होता था तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और ये भी मेरी एक नई सीरीज है जहां पर मैं ओल्ड Bollywood horror movies को एक्सप्लेन करूंगा। अगर आपको एक कॉन्सेप्ट अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर देना, कॉमेंट कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।